हेलो फ्रेंड्स, आपने cryptocurrency की mining के बारे में सुना होगा। माइनर्स mining करते हैं ताकि उनको रिवार्ड के रूप में कुछ कॉइन्स प्राप्त हो सके। तो आज की इस video में हम देखेंगे कि क्या हम अपने mobile से cryptocurrency की mining कर सकते हैं, और अगर कर सकते हैं तो क्या mobile से mining करना प्रॉफिटेबल है। cryptocurrency की पॉपुलैरिटी बढ़ने के साथ साथ ही माइनर्स की संख्या भी काफी बढ़ रही है। माइनर्स को कॉइन माइन करने के लिए एक हाईली कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ता है। वो मैथमेटिक प्रॉब्लम और कुछ नहीं, बस एक टारगेट हैश के equal trial and error method से एक हैश फाइंड आउट करनी पड़ती है। जो माइनर सबसे पहले वो हैश फाइंड आउट कर लेता है उसको रिवार्ड के रूप में कॉइन्स प्राप्त होते हैं। जैसे जैसे माइनर्स की संख्या बढ़ती जाती है वैसे वैसे डिफिकल्टी का लेवल भी बढ़ता जाता है। इसके लिए कंप्यूटर सिस्टम्स को बहुत ही स्पीड से हैश प्रोड्यूस करने पड़ते हैं, जिसे हम हैश रेट भी कह देते हैं। ये हैश रेट हम हैश पर सेकेंड में नापते हैं, यानी कि एक सेकंड में कितने हैश सिस्टम प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो इसके लिए सिस्टम बहुत तेजी से हैश प्रोड्यूस करते हैं, जिसके कारण जो है हीट प्रोड्यूस होती है। इसीलिए इस हीट को पंखों वगैरह की मदद से दूर किया जाता है। तो जिस सिस्टम की स्पीड सबसे ज्यादा तेज होगी उसी सिस्टम के चांसेस होंगे कि वो सबसे जल्दी वो हैश प्रोड्यूस कर सके, सबसे ज्यादा उसकी हैश रेट होगी और उसी के चांसेस होंगे कि उसको कुछ कॉइन मिल सके। अब बात करते हैं कि क्या हम अपने mobile से mining कर सकते हैं। तो इसका आंसर है यस, हम अपने mobile से mining कर सकते हैं। उसके लिए हम दो तरह से mining कर सकते हैं, सोलो माइनिंग या पूल माइनिंग। सोलो माइनिंग का मतलब है कि हम अपने खुद के बल पर mining करें, लेकिन प्रैक्टिकली mobile से सोलो माइनिंग पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो भी माइनर्स है उनके पास बड़े-बड़े सिस्टम्स होते हैं, तो उन सिस्टम्स के सामने जो हमारा mobile phone है ये टिक नहीं सकता। mobile phone की जो हैश स्पीड है बहुत कम होती है, तो इसीलिए ये जो सोलो माइनिंग है ये प्रैक्टिकली mobile से संभव नहीं है। तो दूसरी तरफ हमारे पास है पूल माइनिंग। पूल माइनिंग का मतलब है कि बहुत सारे जो माइनर्स है वो एक साथ मिलकर mining करते हैं, तो वो अपनी जो भी उनके पास जो भी उनकी माइनिंग कैपेसिटी है या माइनिंग पावर है उसको वो कंबाइन कर लेते हैं और उसके बाद उनको जो भी रिवार्ड मिलता है उसको वो आपस में बांट लेते हैं। तो इसे हम पूल माइनिंग कहते हैं। इसके लिए काफी सारी ऐप्स अवेलेबल हैं, जैसे माइनर गेट, bitcoin माइनर। इन ऐप्स को यूज करने से पहले आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर करना होगा और उसके बाद हम इन्हें अपने mobile में डाउनलोड करके इन ऐप्स के द्वारा mobile के ऊपर cryptocurrency की mining कर सकते हैं। ये तो बात हुई कि हम अपने mobile से mining कर सकते हैं, लेकिन क्या mobile से mining करना प्रॉफिटेबल है? आप ही सोचिए कि आपका mobile कितना कैपेबल है mining के लिए। इसमें कूलिंग का कोई सिस्टम नहीं होता। जो हैश रेट है या इसकी स्पीड है वो अदर सिस्टम्स के मुकाबले बहुत कम होती है, तो इसीलिए हम एक मंथ में कुछ रुपयों के बराबर ही mining कर सकते हैं। तो I don't think कि mobile के जरिए जो हम mining करते हैं वो प्रॉफिटेबल है।
हाँ, इतना जरूर है कि आपको कुछ ही समय बाद अपना फोन जरूर बदलना पड़ सकता है, क्योंकि जब हम फोन के द्वारा माइनिंग करते हैं तो हीट प्रोड्यूस होती है, जिसकी वजह से इसके कंपोनेंट जो हैं वो जल्दी खराब हो जाते हैं और हमें अपना फोन जल्दी बदलना पड़ेगा। तो मेरी राय तो यही है कि जितना समय और पैसा हम इसकी माइनिंग में बर्बाद करते हैं, उतना ही समय और पैसा हम इसके ट्रेड में इन्वेस्ट करें तो वो ज्यादा फायदेमंद होगा। cryptocurrency की ट्रेड के लिए प्ले स्टोर पर बहुत सारी ऐप्स अवेलेबल हैं। कुछ मेन और ट्रस्टेबल ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड करके cryptocurrency की ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेकिन cryptocurrency की ट्रेडिंग करने से पहले आप खुद की रिसर्च जरूर कर लें, क्योंकि आपका पैसा है, इसे आप पूरी तरह सोच समझकर इन्वेस्ट करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Thank you.